हेलो एवरीवन, आज मैं आपको बीसीसीआई के डोमेस्टिक और स्टेट रजिस्ट्रेशन के बारे में बताऊंगा और trial के बारे में बताऊंगा, इनकी तारीखों के बारे में बताऊंगा और गाइस ये भी बताऊंगा कि बीसीसीआई की तीन बड़ी ट्रॉफी इस साल नहीं खेली जाएंगी। जी हाँ गाइस, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, मैं आपको बताऊंगा पूरी जानकारी। और गाइस इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं कौन कौन सी ट्रॉफी इस साल नहीं खेली जाएंगी बीसीसीआई की, और ये बहुत बड़ी अपडेट है क्योंकि इनमें खेलने वाले प्लेयर को अब दूसरी ट्रॉफीज में मौका मिलेगा। तो गाइस ये तीन ट्रॉफी हैं, एक तो है ईरानी कप, एक दिलीप ट्रॉफी और एक देवधर ट्रॉफी। तो ये तीन ट्रॉफी इस साल नहीं खेली जाएंगी। I hope कि ये अगले साल तक फिर से बीसीसीआई के शेड्यूल में आ जाएंगी। तो गाइस ये क्यों नहीं खेली जा रही है, ये बीसीसीआई ने ये कहा है कि कोविड के चलते ये तीन ट्रॉफी नहीं खिलाई जा रही क्योंकि बहुत सारे प्लेयर हो जाएंगे, फिर बहुत सारी ट्रॉफीज हो जाएंगी जिन्हें मैनेज करना मुश्किल है, क्योंकि आधा साल तो अभी बीत ही गया है और ये ट्रॉफी इन्हीं महीनों में होती थी जो अभी कोविड के चलते लॉकडाउन में निकल गए हैं। तो गाइस अब बात कर लेते हैं डिस्ट्रिक्ट और स्टेट रजिस्ट्रेशन और trial. जी हाँ गाइस, तो गाइस बीसीसीआई के शेड्यूल की माने तो इस साल रजिस्ट्रेशन और trial शुरू होंगे सितंबर में। जी हाँ गाइस, अगस्त के बाद सितंबर के पहले हफ्ते में ये रजिस्ट्रेशन और trial शुरू हो सकते हैं और इसकी जानकारी आपको बीसीसीआई ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगी और आप इजीली वहां पर जाकर अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। जिन्होंने पहले रजिस्ट्रेशन किया है उन्हें करने की जरूरत नहीं है, लेकिन जो नए प्लेयर हैं जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है उन्हें रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत पड़ेगी क्योंकि उसके बिना आप trial नहीं दे सकते और रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन ही होंगे। और डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगते हैं रजिस्ट्रेशन के लिए वो मैं आपको बता देता हूँ। डॉक्यूमेंट्स लगेंगे वो लगेंगे आपका डेट ऑफ बर्थ, टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट और वो भी दो दो कॉपीज, फोटो कॉपी आप करवा के रखें वो ज्यादा जरूरी होती हैं। और उसके बाद आपका आधार कार्ड और आपकी एक पासपोर्ट साइज फोटो। ये बीसीसीआई के डोमेस्टिक जो रजिस्ट्रेशन होते हैं उनमें ये ये प्रूफ चाहिए होते हैं। अगर आपके पास इनमें से नहीं है कोई भी तो आप बनवा लीजिए, अभी थोड़ा टाइम है। इसके बाद गाइस trial, अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया बीसीसीआई का तो आपको मैसेज आ जाएगा, आपका नाम लिस्ट में आ जाएगा, या फिर अगर आपने वहां पे मोबाइल या फिर ईमेल आईडी भरी होगी तो आपको ईमेल आ जाएगा कि आपका रजिस्ट्रेशन हो गया है या आपके trial इस दिन है। तो गाइस अगर आप बीसीसीआई के trial देना चाहते हो, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट हो चाहे वो स्टेट हो, आपको रजिस्ट्रेशन करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आप रजिस्ट्रेशन के बिना आप trial नहीं दे सकते, आपको रजिस्ट्रेशन करना ही होगा पहले। ऐसा नहीं है कि आप ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन कर दें, आप मैदान में जाकर रजिस्ट्रेशन कर दें, ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि गाइस बहुत ही ज्यादा प्लेयर होते हैं तो वहां पर रजिस्ट्रेशन करना लगभग नामुमकिन ही होता है। तो इसलिए आप ऑनलाइन ही ज्यादा रजिस्ट्रेशन करें। अगर आपको नहीं पता तो मैं आई बटन में लिंक दे दूंगा, आप वहां पर जाकर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं वो देख सकते हैं। तो आप मोबाइल से भी कर सकते हैं और पीसी से भी कर सकते हैं। तो गाइस ये थी बीसीसीआई के डिस्ट्रिक्ट और स्टेट की रजिस्ट्रेशन और trial की जानकारी। तो आपको कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताएं और गाइस आप कौन से डिस्ट्रिक्ट से हैं वो भी कमेंट में जरूर लिखें। और गाइस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें।